नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। TNP NEWS के खास कार्यक्रम अपना उत्तर प्रदेश में आपका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों की। CM yogi लोकसभा उपचुनाव में चुनाव प्रचार करने के लिए Azamgarh पहुंचे, जहां उन्होंने बीजेपी प्रत्याशी दिनेश लाल यादव निरहुआ के पक्ष में जनसभा को संबोधित करते हुए उनके लिए वोट मांगे। इस दौरान सीएम ने सपा प्रमुख akhilesh yadav पर निशाना साधा। सीएम ने कहा कि वह आजमगढ़ को मझधार में छोड़कर भाग गए हैं, क्योंकि सपा की प्रवृत्ति ही धोखा देने, देना है। CM yogi ने कहा कि बीजेपी सरकार ने Azamgarh के विकास को काशी और गोरखपुर के विकास के तर्ज पर आगे बढ़ाया है। Azamgarh को पूर्वांचल एक्सप्रेसवे से भी जोड़ा गया है। आगे भी सरकार Azamgarh के लोगों के लिए काम करती रहेगी। तो वहीं प्रदेश सरकार ने संपत्ति अपने नाम करने के लिए गिफ्ट डीड में पाँच हजार रुपए के स्टैंप पर रजिस्ट्री सुविधा शुरू कर दी है। स्टैंप और रजिस्ट्रेशन विभाग की प्रमुख सचिव ने इस आदेश को जारी कर दिया है। यह योजना छह महीनों के लिए लागू की गई है। दान विलेख के दायरे में आने वाले पारिवारिक सदस्यों में माता, पिता, बाकी सगे लोग हैं। स्टैंप और रजिस्ट्रेशन विभाग ने इसकी अधिसूचना अठारह जून को जारी कर दी है। नवनिर्वाचित राज्यसभा सांसद बनने के बाद दर्शना सिंह काशी पहुंची, जहां बीजेपी कार्यकर्ताओं ने माल्यार्पण कर भव्य स्वागत किया। साथ ही महिला मोर्चा की कार्यकर्ताओं ने भी दर्शना सिंह का स्वागत किया, जिसके बाद राज्यसभा सांसद ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए बीजेपी के कार्यकर्ताओं और शीर्ष नेतृत्व का आभार व्यक्त किया। आपको बता दें कि दर्शना सिंह राज्यसभा सांसद बनने के बाद पहली बार काशी पहुंची हैं। तो वहीं अग्निपथ योजना को लेकर भारी विरोध प्रदर्शन जारी है। प्रदेश में योजना के खिलाफ छात्रों का उग्र प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। इसी बीच डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने इसका विरोध प्रदर्शन को लेकर विपक्ष पर निशाना साधा है। मौर्य ने ट्वीट कर लिखा कि देश सेवा का जज्बा रखने वाले युवा सेना में भर्ती होने की तैयारी करें। बीस जून से थल सेना, चौबीस जून से वायु सेना के लिए भर्ती शुरू हो रही है। युवा किसी के बहकावे में आकर राष्ट्रीय और निजी संपत्ति को नुकसान न पहुंचाएं। राजनीतिक विरोधी जनता के नकारे जाने के बाद भड़काना बंद करें। भाजपा सांसद वरुण गांधी ने एक बार फिर से बीजेपी सरकार पर निशाना साधा है। अग्निपथ योजना में लगातार हो रहे बदलावों को लेकर अपनी ही सरकार पर हमला बोलते हुए ट्वीट किया। वरुण ने ट्वीट कर लिखा कि जिस तरह से इसमें कुछ घंटों के भीतर ही लगातार बदलाव किए गए हैं, उससे जाहिर होता है कि योजना बनाते समय सभी बिंदुओं को ध्यान में नहीं रखा गया था। इससे पहले कल भी वरुण गांधी ने एक वीडियो मैसेज जारी करके प्रदर्शनकारियों से संयम बरतने की अपील की। वरुण गांधी ने लिखा था कि सैन्य अभ्यर्थियों के इस संघर्ष में मैं हर कदम पर उनके साथ खड़ा हूं। आपसे निवेदन है कि धैर्य से काम लें और लोकतांत्रिक मर्यादा बनाए रखते हुए अपने ज्ञापन विभिन्न माध्यमों से सरकार तक पहुंचाएं। सुरक्षित भविष्य हर युवा का अधिकार है, न्याय होगा। वहीं सपा प्रमुख akhilesh yadav ने सरकार पर निशाना साधा है। अखिलेश ने कहा कि मंत्रणा सम्मति, मशवरा, परामर्श, विचार विमर्श से ये लोकतांत्रिक शब्द भाजपाई शब्दकोश में नहीं है, इसलिए बीजेपी सरकार की तरफ से बार-बार मनमानी भरे फैसले थोपे जा रहे हैं। आगे कहा कि देश की ऊर्जा और जनशक्ति सरकार की जन विरोधी नीतियों और योजनाओं के विरोध में बर्बाद हो रही हैं। विवादित बोल पर आक्रोश थमा नहीं है कि अग्निपथ खून से लथपथ दिखने लगा है। प्रसपा प्रमुख शिवपाल यादव ने अग्निपथ योजना पर सरकार पर निशाना साधा है। शिवपाल सिंह ने कहा कि सरकार की स्कीम से युवाओं का जीवन कट नहीं सकता। यह स्कीम युवाओं के साथ खिलवाड़ है। चार साल की नौकरी के बाद नौकरी छूट जाना युवाओं के साथ किसी खिलवाड़ से कम नहीं है। आगे शिवपाल ने कहा कि अपनी इस नई योजना को लेकर सरकार को पुनर्विचार करना चाहिए, साथ ही इसे वापस भी लेना चाहिए, क्योंकि युवा पहले ही नौकरी के लिए परेशान है। कम से कम सात साल तक की नौकरी तो जवानों को मिलनी ही चाहिए। वहीं सपा विधायक आजम खान बरेली पहुंचे, जहां उन्होंने सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि प्रदेश में जो हालात हैं उससे अच्छी तानाशाही होती है। अग्निपथ योजना में युवाओं का कितना हित है ये सामने दिखाई दे रहा है। उन्होंने कहा कि मेरे कहने से न योजना शुरू हुई है और ना ही बंद होगी। मुझ पर और मेरे परिवार पर मुर्गी चोरी, बकरी चोरी, शराब की दुकान लूटने का आरोप लगाया जा रहा है। ऐसे में आप खुद ही समझ सकते हैं कि सरकार की कार्यप्रणाली किस स्तर पर हो रही है।
क्या कहेंगे, सब दिख रहा है आपको, कहने ही क्या है, सामने दिख तो रहा है, हित जल रहा है। मेरे कहने से न बंद हो जाएगी न मेरे कहने से शुरू हुई है। मैं शख्स तीन साल बाद जेल से छूट कर आया हूँ, क्या कहेगा? मुर्गी चोरी, बकरी चोरी, दफा डकैती, माँ, मैंने, बीवी ने, बच्चे ने, सबने मिलकर शराब की दुकान लूटी, सोलह हजार रुपए का गल्ला लूटा, जबकि मिनिस्टर था। तो जहाँ ये स्तर हो वहाँ क्या कह सकते हैं।
चलिए फिलहाल वक्त तो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
TNP NEWS एक Hindi भाषी न्यूज चैनल है। टीएनपी ग्रुप का मूल उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्र के युवाओं को पत्रकारिता का ज्ञान और कौशल प्रदान करना है। अधिक जानकारी के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट tnpnews.in या ग्रामीण रिपोर्टर डॉट कॉम।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। रुक करते हैं अगली खबर का। सेना में भर्ती के लिए हाल ही में केंद्र सरकार ने अग्निपथ योजना की शुरुआत की है, लेकिन इस योजना का देश भर में युवा विरोध कर रहे हैं और सरकार से मांग कर रहे हैं कि इस योजना को वापस लिया जाए।
इसी कड़ी में एआईएमआईएम के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने केंद्र सरकार पर तीखा हमला बोला। ओवैसी ने कहा कि मोदी के गलत फैसले की वजह से आज युवा सड़क पर हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। मोदी के गलत फैसले की वजह से नौजवानों की नौजवानी बर्बाद करके एक और रास्ता निकाला गया है। आखिर कितने लोगों का घर बुलडोजर से तोड़ा जाएगा? वहीं बसपा सुप्रीमो मायावती ने अग्निपथ योजना के ऐलान के बाद मचे उत्पात के दौरान केंद्र सरकार पर गंभीर आरोप लगाए हैं। मायावती ने ट्वीट कर कहा कि ऐसे समय में जब मुट्ठी भर लोगों को छोड़कर देश की विशाल आबादी में खासकर युवा वर्ग गरीबी, महंगाई, बेरोजगारी, तनाव आदि के अग्निपथ पर हर दिन बिना थके हारे जीवन को की संघर्ष करने को मजबूर है। उन्होंने केंद्र की अल्पावधि अग्निपथ सैन्य भर्ती स्कीम ने काफी निराश और हताश किया है। इसके साथ ही मायावती ने युवाओं से अपील की। उन्होंने कहा कि केंद्र रेलवे, सेना और अर्धसैनिक बल आदि में भर्ती की संख्या और संभावना को अति सीमित करने का ही परिणाम है। खासकर ग्रामीण परिवेश के हिम्मतवर नौजवान काफी असहाय और ठगा मह-, हुआ महसूस कर रहे हैं और भविष्य को अंधकार में पाकर उनका आक्रोश उबाल पर है, जिसे सही से संभालना जरूरी है। तो वहीं प्रदेश पुलिस ने अग्निपथ योजना के खिलाफ प्रदर्शन करने के आरोप में अलीगढ़ से 80 लोगों को हिरासत में लिया है। अलीगढ़ पुलिस अधीक्षक ने बताया कि हिंसा के बाद अब तक 80 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इनमें से 9 कोचिंग संचालक हैं, जिन्हें हिंसा में उनकी भूमिका के लिए गिरफ्तार किया गया है। अधिकारी ने बताया कि जिले में हुई हिंसा के सिलसिले में भारतीय दंड संहिता की धाराओं में 4 प्राथमिकी दर्ज की गई हैं। इनमें से प्राथमिकी पुलिसकर्मियों की शिकायत पर, एक प्रदेश रोडवेज की शिकायत पर, जबकि एक अन्य मामला आम नागरिकों की शिकायत पर दर्ज किया गया है। वहीं केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना के विरोध में रेलवे ने 90 गाड़ियों को निरस्त कर दिया है। मुख्य जनसंपर्क अधिकारी ने बताया कि 32 एक्सप्रेस गाड़ी, 4 विशेष गाड़ियां और 54 सवारी गाड़ियां निरस्त हुई हैं। इनमें Lucknow junction Pataliputra express, Banaras Patna express, Gorakhpur Kolkata express, New Delhi Darbhanga express जैसी प्रमुख गाड़ियां हैं। साथ ही अधिकारी ने कहा कि जब तक चीज सामान्य नहीं हो जाती है तब तक माहौल के हिसाब से ही ट्रेनों को चलाया जाएगा। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद के 10वीं और 12वीं के रिजल्ट आ गए हैं, जिसमें फर्रुखाबाद से एक मध्यम वर्गीय परिवार से आने वाले छात्र ने जिले में प्रथम स्थान हासिल किया है। मोहम्मदाबाद के गांव कंकाली पट्टी में 14 साल के छात्र ने 571 अंक यानी कि पंचानवे दशमलव एक सात प्रतिशत के साथ प्रथम स्थान हासिल किया, जिसके बाद से ही उनके घर पर बधाई देने वालों का तांता लगा, लगा हुआ है। प्रथम आए छात्र ने बताया कि वो भविष्य में एनडीए के माध्यम से एयरफोर्स में जाकर अफसर बनना चाहता है।
ऐसी उम्मीद थी क्योंकि मेरी तैयारी बहुत अच्छी थी और पिताजी और माताजी को और मेरे सभी अध्यापक गणों को ये जाता है श्रेय। आगे सर मैं एयरफोर्स को एज एन ऑफिसर ज्वाइन करना चाहता हूँ और देश सेवा करना चाहता हूँ।
मतलब जो औरतें करती हैं फैशन में मैंने सब कुछ त्याग करके रखा है। मुझे बस इसकी इनकी फीस और इनके बच्चों की पढ़ाई में कमी नहीं होनी चाहिए। मैंने कभी यही नहीं सोचा कि हम अच्छा खाएं। मैं अपने किस तरह से अपने मैनेज कर रही हूँ यहाँ फतेहगढ़ रह के, वो तो मैं ही जानती हूँ।
वहीं पीलीभीत जनपद के पूरनपुर कस्बे में एक मेगा मार्ट में आग लग गई, जिसकी वजह से दुकान में रखा लाखों रुपए का सामान जलकर राख हो गया। सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस प्रशासन के साथ ही दमकल विभाग के लोग पहुंचे, जहां उन्होंने पानी से मार्ट की आग बुझाने की कोशिश की, साथ ही बुलडोजर की मदद से मार्ट की दीवारें तोड़ने का प्रयास किया, लेकिन तब तक मार्ट के अंदर रखा हुआ सारा सामान जल चुका था। तो वहीं कासगंज में अपराधियों के हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं। मामला अमनपुर के ददवारा मोहल्ले का है, जहां उधारी के पैसे मांगने पर दबंगों ने विकलांग को दिन दहाड़े गोली मार दी, जिसकी वजह से इलाके में अफरा तफरी मच गई। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और घायल विकलांग को अस्पताल में भर्ती कराया। घायल शख्स ने बताया कि उसने कुछ लोगों को पैसे उधार दिए थे, लेकिन जब उसने अपने पैसे की मांग की तो उस पर हमला कर दिया गया।
कल पैसे मांगने गया था, उन पैसे लेने गया था, उन्होंने उन्होंने अपने चाचा बुला लिया। उन्होंने चाचा आए थे बात करने गई। उन्होंने चाचा ने कि पैसे क्यों नहीं पाएगा, क्यों क्या बात है, क्यों क्यों अभी नहीं पैसे चाहिए। मैंने मुझे जरूरत पड़ रही है, मैं तुम्हारा माल बिक गया तो पैसे दे दो। उन्होंने मना कर दिया, ना नहीं ना नहीं। उनकी इतनी बहू आई, उनकी बहू ने उनके तमाचा मार दिया। तो मेरा भाई आया था, उनको उनके बेगा बुला गया कि अच्छा चल थाने में देखेंगे, वो बंद कर दिया।
फिर क्या हुआ?
फिर मैं घर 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 पे आ गया, अपनी सुबेदार लेट करने गया था, उनने फिर मुझे गोली मार दी।
तो मरीज आया।
एक मरीज को हमारे पास अमापुर पीएचसी से रेफर किया गया है, जिसका हमने प्राइमरी ट्रीटमेंट करके देखा है। उसके राइट पेट की तरफ में दो घाव हैं, ठीक है। उसके लिए हमने उसे ट्रीटमेंट जो उपचार था वो दे दिया है और आगे हमने अलीगढ़ मेडिकल कॉलेज के लिए अल्ट्रासाउंड और फर्दर सीनियर ओपीडी के लिए हम उसे भेज रहे हैं।
वाराणसी और प्रयागराज सहित पूर्वी पश्चिम प्रदेश के जिलों में बारिश का दौर जारी रहने का अनुमान है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के अलग-अलग हिस्सों में अगले पाँच से छह दिनों में बारिश होने की संभावना है। पूर्वी प्रदेश में बन रहे हवा के दबाव का क्षेत्र और अफगानिस्तान से जम्मू कश्मीर की तरफ बढ़े पश्चिमी विक्षोभ की वजह से मौसम में ये बदलाव हुआ है। इस बीच मौसम विभाग ने अगले दो से तीन दिनों में पूर्वोत्तर यूपी में मानसून के पहुंचने की संभावना जताई है। चलिए फिलहाल के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।